राधे राधे, हरे कृष्णा, आप सबका Krishnadasi krishnadarshan में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। हिंदू धर्म में शनि देव का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। शनि देव को कर्म फलदाता के रूप में जाना जाता है। सनातन परंपरा में शनि देव के जन्मोत्सव को शनि जयंती के रूप में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। मान्यता है कि शनि जयंती के दिन शनि देव की पूजा से साढ़े साती और ढैया के कारण मिलने वाले कष्ट कम हो जाते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार शनि जयंती का पर्व हर साल ज्येष्ठ माह की अमावस्या के दिन मनाया जाता है। जयंती के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। भगवान सूर्य देव को अर्घ देना चाहिए और भगवान सूर्य के मंत्रों का जाप भी करना चाहिए। फिर शनि देव की स्मरण करें, उनके मंत्रों का जाप करें, शनि देव के 108 नामों की एक माला करें, शनि देव को सरसों का तेल और काला तिल चढ़ाएं, शनि देव को नीले रंग का पुष्प अर्पित करें, शनि देव की आरती उतारें। शनि देव के मंदिर में शनि देव की परिक्रमा लगाते हुए ओम शं शनिश्चराय नमः का उच्चारण भी करें। शनि जयंती के दिन शनि देव की पूजा से साढ़े साती और ढैया का प्रभाव कम हो जाता है। कुंडली में लगे शनि दोष से मुक्ति मिल जाती है और शनि का क्रोध भी शांत हो जाता है। शनि के शांत होने से उनकी युति में बनने वाले अन्य ग्रह अनुकूल प्रभाव दिखाते हैं। राहु का दुष्प्रभाव नष्ट हो जाता है और नकारात्मकता से रक्षा होती है। शनि जयंती साल में दो बार मनाई जाती है, वैशाख और ज्येष्ठ अमावस्या के दिन। इसी दिन वट सावित्री व्रत भी होता है। शनि देव को प्रसन्न करने के लिए ये बहुत ही लाभकारी दिन माना जाता है। सूर्य और छाया पुत्र शनि कर्म प्रधान होते हैं। मेहनत और अच्छे कर्म करने वालों को शनि धन, सुख, संतान, सौभाग्य, सफलता प्रदान करते हैं, लेकिन जिन पर इनकी वक्री दृष्टि पड़ती है उससे ये सभी चीज़ें छीन लेते हैं। शनि जयंती पर शनि देव की प्रतिमा पर सरसों के तेल से अभिषेक करना चाहिए। ओम शं शनिश्चराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। शनि देव को नीले रंग का फूल चढ़ाएं, नीले वस्त्र अर्पित करें। भगवान को काले तिल से बने व्यंजन का भोग लगाएं। जरूरतमंदों को जूते, चप्पल, तिल और सरसों का तेल का दान करें। पूजा के बाद भगवान से जाने अनजाने में हुई गलतियों का क्षमा मांगें। अंत में प्रसाद बांटें और खुद भी प्रसाद ग्रहण करें।
मान्यता है कि इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं और शनि दोष में भी कमी आती है। शनि जयंती के कुछ नियम हैं जिसका पालन अवश्य करना चाहिए। शनि देव की पूजा में महिलाओं को प्रतिमा नहीं छूनी चाहिए। साथ ही शनि की उपासना करते समय उनसे नज़रें न मिलाएँ। शनि जयंती के दिन उड़द की दाल का सेवन न करें। इसके अलावा उड़द से बनी किसी भी चीज़ का सेवन न करें। ऐसा करने से शनिदेव नाराज़ हो जाते हैं। शनि जयंती पर तामसिक चीज़ों का सेवन न करें। मान्यता है कि ऐसा करने से शनिदेव का प्रकोप झेलना पड़ता है। इस दिन सरसों का तेल भी न खरीदें। शनि जयंती के दिन ब्रह्मचर्य नियमों का पालन करें। वहीं अमावस्या तिथि पड़ने के चलते इस दिन कोई शुभ काम ना करें। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को भगवान शनि देव का जन्म हुआ है, ऐसा माना भी जाता है। इसी के कारण इसे शनि जयंती का पर्व कहा जाता है। मान्यताओं के अनुसार शनि देव भगवान सूर्य और देवी छाया के पुत्र हैं। भगवान शनि को कर्म फल दाता कहा जाता है, क्योंकि वह व्यक्ति को उसके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। शनि जय शनिदेव शनि जयंती के दिन भगवान शनि की विधिवत पूजा करने के साथ सरसों का तेल चढ़ाने से व्यक्ति को शनि की साढ़े साती ढैया महादशा से मुक्ति मिलती है। शनि जयंती के दिन शनि चालीसा का पाठ करें, शनि स्रोत का पाठ करें और शनि देव की आरती करें और भगवान शनि देव से जाने अनजाने में हुई गलतियों की क्षमा याचना, उनसे माफ़ी ज़रूर माने। शनि जयंती के दिन छाया दान करना शुभ माना जाता है। इसके अलावा अपनी योग्यता के अनुसार गरीब और ज़रूरतमंदों को अनाज, कपड़ा आदि का ज़रूर दान करें। तो इस प्रकार से आप शनि जयंती के दिन शनि देव की पूजा आराधना करें। शनि जयंती के दिन हनुमान जी की भी पूजा अवश्य करनी चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ करें, बजरंग बाण का पाठ करें, सुंदर कांड का पाठ करें, तो इससे भी शनिदेव प्रसन्न होते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।